Good morning students SIDDHI HINDI VIDYALAYA के इस ऑनलाइन क्लासेस में नाइन्थ वाले बच्चों का हार्दिक स्वागत है। अब बच्चों, हमारा ये जो पार्ट चल रहा है यहाँ पे, तो ये पहला लेसन है प्रेमचंद द्वारा रचित दो बैलों कि कथा, जिसका साहित्य प्रकार है कहानी। अब कहानी की शुरुआत हो चुकी है, उसमें हमने देखा कि झूरी कांची नाम का ये जो किसान है, ये झूरी कांची के दो बैल हैं, एक का नाम हीरा और दूसरे का नाम मोती। दोनों बैल एक दूसरे के साथ मिलजुल के रहते हैं, खुशी से रहते हैं, दोनों अपने मालिक के वफादार हैं। दोनों जब खेत में जाते हैं तो ज़्यादातर एक दूसरे की गर्दन पे वज़न ना रहे, इसके लिए वो दोनों झुक जाते हैं, ताकि मोती चाहता है कि हीरे की हीरे की गर्दन पे वज़न ना आए और हीरा चाहता है कि मोती की गर्दन पे वज़न ना आए। दोनों साथ में ही खाना खाते हैं, एक खाना नहीं खाता तो दूसरा भी खाना नहीं खाता है। यहाँ पे दोनों बैलों को ऐसा लगता है एक दिन कि हमारे मालिक ने हमको बेच दिया, तो वो दोनों यहाँ पे दुख प्रकट करते हैं। वो कहते हैं कि भगवान ने हमें गूँगा रखा, अगर उसमें हमें वाणी दी होती तो हम अपने मालिक से पूछते कि तुम हमसे और ज़्यादा काम करा लेते, गुलामी करवा लेते, हम सब करते, लेकिन तुमने हमें इस यहाँ पे इस कसाई के हाथों क्यों बेच दिया। ऐसा दोनों बैल सोच रहे थे। यहाँ तक करीबन हमने पढ़ा था। अब यहाँ से थोड़ा आगे दूसरा परिचय देखो बच्चों। संध्या समय दोनों बैल, यहाँ से बाकी है, यहाँ से ध्यान देना है हमें, ठीक है। संध्या समय दोनों बैल अपने नए स्थान पर पहुँचे। दिन भर के भूखे थे, लेकिन जब नांद में लगाए गए तो एक ने भी उसमें मुँह नहीं डाला। नांद यानी वापस, जहां जहां पे ये शब्द है मैंने आपको बताए हैं अर्थ शब्द के, कि नांद का मतलब होता है जो जानवर होते हैं उनको खाना खिलाने का एक बहुत बड़ा सा साधन या बर्तन, जिसमें उन्हों उनको खाना दिया जाता है, घास चारा डाला जाता है। तो एक ने भी उसमें मुँह न डाला। दिल भारी हो रहा था, जिसे उन्होंने अपना घर समझ रखा था वहां आज उनसे छूट गया। यह नया घर, नया गाँव, नए आदमी उन्हें बेगाने से लगते थे। दोनों ने अपनी मूक भाषा में सलाह दी, एक दूसरे को कनखियों से देखा, कनखियों से देखना यानी कि बारीकाई से देखना, और लेट गए। जब गाँव में सोता पड़ गया, सोता पड़ जाना यानी सुमसाम हो जाना, तो दोनों ने जोर से मारकर पगिए तुड़ा डाले और घर की तरफ चले। पगिए बहुत मजबूत थे। पगिए यानी उनको बांधने की जो रस्सी होती है वो। अनुमान न हो सकता कि कोई बैल उन्हें तोड़ सकेगा, पर इन दोनों ने इस समय दुनी शक्ति आ गई थी, दुनी यानी दुगनी। एक एक झटके से रस्सियाँ टूट गई। अब यहाँ पे क्या होता है बच्चों, ध्यान दीजिएगा कि ये झूरी कांची के जो दोनों बैल है वो गया अपने घर पे ले गया था, जैसे तैसे घसीट घसीट कर दोनों बैल अपने घर तक मतलब गया के घर तक पहुँच गए, दिन भर के भूखे थे। अब रात को उनको मतलब जो नांद होती है, उनका बर्तन जो होता है जिसमें उनको खाना दिया जाता है, उसमें उनको चारा डाला गया, लेकिन दोनों ने उसमें मुँह नहीं डाला, दोनों बैठे रहे, दोनों एक दूसरे को सलाह देते रहे और अपने मालिक को याद करते रहे कि जो कुछ भी हुआ वो ठीक नहीं हुआ। दोनों एक दूसरे को कनखियों से देख रहे थे मतलब बारीकाई से देख रहे थे और फिर सो जाते हैं। आधा रात मतलब आधी रात बीत गई, तब गाँव में सोता पड़ जाना यानी सुमसाम हो गया सब। तो दोनों ने क्या किया, अपने पगहिए छुड़ा लिए, यानी पैरों में बांधने की जो मोटी सी रस्सी होती है वो वो छुड़वा ली और फिर वो भाग निकले। इस तरह से भागे, इस तरह से भागे दोनों की मतलब दुगनी शक्ति से उसको तुड़ा के अपने मालिक के घर पे भाग निकले। अब वहाँ यहाँ से थोड़ा और आगे बढ़ते हैं बच्चों। जूरी प्रातःकाल सोकर उठा तो देखा कि दोनों बैल चरनी पर खड़े हैं। दोनों की गर्दन में आधा आधा गराव लटका रहा है, घुटने तक पाँव कीचड़ से भरे हैं और दोनों की आँखों में विद्रोहमय स्नेह झलक रहा है। जूरी बैलों को देखकर स्नेह से गदगद हो हो गया। गदगद हो जाना यानी अत्यधिक खुश हो जाना मुहावरा है। दौड़कर उन्हें गला लगा, गले लगा लिया। प्रेमालिंगन और चुंबन का वह दृश्य बड़ा ही मनोहर था। गाँव के घर के और गाँव के लड़के जमा हो गए और तालियाँ बजा बजाकर उनका स्वागत करने लगे। गाँव के इतिहास में यह घटना अभूतपूर्व न होने पर भी महत्वपूर्ण थी। बाल सभा ने निश्चय किया, दोनों पशु वीरों की अभिनंदन पत्र देना चाहिए। अभिनंदन पत्र यानी सम्मान पत्र। कोई अपने घर से रोटी लाया, कोई गुड़, कोई चोकर तो कोई भूसी। अब यहाँ पे क्या होता है, उनका जो मालिक होता है जूरी, सुबह में उठता है, घर के बाहर जाता है तो उन्होंने देखा कि वहाँ पे उनके दोनों बैल मोती और हीरा खड़े थे। उनके गले में जो रस्सी बांधी हुई थी वो भी टूट के जैसे लटक रही थी। यहाँ पे जो जूरी है वो दोनों बैलों को देखकर और भी ज़्यादा खुशखुशाल हो जाता है। बैलों के दोनों मतलब उनके जो पैर है, दोनों बैलों के पैर है उसमें कीचड़ से सने हुए हम, और ये दोनों बैल जो है वो अपने मालिक को विद्रोह की नज़र से, अर्थात प्रेम भाव की विद्रोह यानी कि गुस्सा, लेकिन गुस्से में भी वो प्रेम से वो देख रहे थे अपने मालिक को। मालिक जाकर दोनों को गले लगा लेता है और गाँव में जो बच्चे हैं वो बच्चे भी सब इकट्ठे हो जाते हैं और तालियाँ बजाते हैं। गाँव में ऐसी घटना कोई पहली बार नहीं हुई, लेकिन यह बहुत ही मतलब आश्चर्यचकित कर देने वाली बात थी। बच्चे इतने खुश हो जाते हैं, तालियाँ बजाने लगते हैं। कोई अपने घर से उनके लिए रोटी लाता है, कोई गुड़ लाता है, कोई खाने के लिए चारा लाता है, कोई भूसा लाता है। इस तरह से अलग अलग चीज़ें इन दोनों बैलों के लिए बच्चे भी लेकर दौड़ने लगते हैं। अब बच्चों यहाँ से थोड़ा और आगे बढ़ते हैं।
एक बालक ने कहा, ऐसे बैल किसी के पास ना होगे। दूसरे ने समर्थन किया, इतनी दूर से दोनों अकेले चले आए। तीसरा बोला, बैल नहीं है, वे उस जन्म के बैल नहीं है, वे उस जन्म के आदमी हैं। इसका प्रतिवाद उनके, इसका प्रतिवाद करने का किसी को साहस न हुआ। झूरी की स्त्री ने बैलों को द्वार पर देखा तो जल उठी, जल जल उठना यानी गुस्सा आ जाना। बोली, कैसे नमक हराम बैल है कि एक दिन वहाँ काम न किया, भागे खड़े हुए। जूरी अपने बैलों पर यह आक्षेप न सुन सका, नमक हराम क्यों है? चारा दाना न दिया होगा तो क्या करते? स्त्री ने रोप के साथ कहा, बस तुम्हें तो बैलों को खिलाना जानते हो और तो पानी पिला पिला कर रखते हैं। जूरी ने जूरी ने चिढ़ाया, चारा मिले तो क्यों भागते? स्त्री चिड़ी, भागे इसलिए कि वे लोग तुम जैसे बुद्धुओं की तरह बैलों को सहलाते नहीं, खिलाते हैं तो रगड़ कर जोतते भी है। ये दोनों ठहरे कामचोर, भाग निकले। अब देखो कहाँ से खली और चौकर मिलता है। सूखे भूसे के सिवा कुछ नहीं दूँगी, खाओ चाहे मरे। वही हुआ, मजदूर को कड़ी ताकीद कर दी गई कि बैलों को खाली सूखा भूसा दिया जाए। अब ऐसा होता है यहाँ पे कि जो बच्चे थे वो तालियाँ बजा बजा कर यहाँ पे बैलों का स्वागत करते थे और खुश हुए। उसमें से एक बच्चा कहता है कि दोनों बैल आ, ऐसे कैसे मतलब यहाँ पे आ, ऐसे बैल जो है वो किसी के पास नहीं होंगे। तो दूसरा बच्चा कहता है कि बहुत अजीब बात है कि ये दोनों बहुत दूर से मतलब एक साथ में ही चले आए यहाँ तक। और तीसरा कहता है कि हाँ ये बैल नहीं, ये तो किसी जन्म के इंसान आदमी जैसे लग रहे हैं जो इनको मतलब इतना अच्छा यहाँ तक आने का ज्ञान है। और जूरी के जो पत्नी है वो द्वार पे जैसे ही आती है घर के द्वार पर, तो उसने देखा कि उसके दोनों बैल यहाँ पर पहुँच गए और वो गुस्सा हो जाती है और जूरी से कहती है कि दोनों बैल देखा एक दिन नहीं हुआ और आकर खड़े हो गए ऐसा। तो यहाँ पे उनकी जूरी की जो पत्नी है वो दोनों बैलों को नमक हराम कहती है, तो जूरी को गुस्सा आता है, वो कहता है नमक हराम नहीं है ऐसा। तो उसकी पत्नी कहती है कि हाँ यहाँ पे नमक हराम नहीं है तो और क्या, वह वहाँ गए होंगे, कोई उनको सहलाता नहीं होगा तुम्हारी तरह। अगर कोई इंसान उनको दारा चानी चारा और भूसा खिलाता है तो उसके बदले में वो जबरन उनसे काम भी लेगा और ये दोनों कामचोर ठहरे, इसके लिए भाग चले आए और तुम इनकी तरफदारी करते हो। बीवी इतनी गुस्से में आ जाती है तो यहाँ पे वो मजदूर से भी कह देती है कि खबरदार, इन दोनों को अब से कोई भूसा या चारा नहीं दिया जाएगा, नांद में कोई खाना नहीं डाला जाएगा, उनको सिर्फ सूखा भूसा ही दिया जाएगा। और हुआ भी ऐसा, मजदूर ने दोनों को सूखा भूसा खाने के लिए दिया। अब यहाँ पे जूरी जो होता है अपने बैलों के प्रति उसको बहुत स्नेह है, बहुत प्रेम है, और जूरी की पत्नी जो है वो दोनों बैलों को देखकर वापस देखकर वो गुस्से में आ जाती है। अब बच्चों थोड़ा और आगे बढ़ते हैं।
बैलों ने नांद में मुँह डाला तो फीका फीका, ना कोई चिकनाहट, ना कोई रसा। क्या खाए? आस भरी आँखों से द्वार की ओर ताकने लगे। मालकिन जूरी ने मजदूर से कहा, थोड़ी सी खली क्यों नहीं डाल देता बे? जूरी ने मजदूर से कहा, मालकिन मुझे मार डालेगी, चुरा कर डाला। न दादा, पीछे से तुम भी उन्हीं किसी कहोगे। अब यहाँ पे क्या होता है, दोनों बहनों को मतलब वापस घर में ले जाते हैं और वहाँ जहाँ पे दोनों रहते थे, वहाँ पे दोनों को बाँध देते हैं। और वही हुआ कि जूरी की पत्नी ने जैसे मजदूर को कहा था कि दोनों को खाना नहीं देना है, सूखा भूसा ही देना है। आखिरकार दोनों को सूखा भूसा ही मिलता है। दोनों बैल खाने के लिए जैसे ही उस बर्तन में मुँह मारते हैं तो उनको सूखा सूखा सा लगता है, ना चिकनाहट होती है, उनको खाना भी अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पे जूरी ने मजदूर से कहा कि उनको थोड़ा सा चारा डाल दे, लेकिन यहाँ पे वो मना कर देता है कि मालकिन डांटेगी। जूरी कहता है कि चुपके से डाल दे, किसी को पता नहीं पड़ेगा। तो मजदूर कहता है कि नहीं, अभी तो आप ऐसा बोलोगे, फिर मालकिन को मालूम पड़ेगा तो वो मुझे ही डांटेगी, आप उन्हीं की उन्हीं की तरफदारी करोगे, इसके लिए मैं नहीं डालूँगा। अब यहाँ पे बच्चों हमारा ये जो पार्ट है यहाँ तक ही हम देखते हैं और आगे वाले वीडियो में इससे आगे बढ़ेंगे। दूसरा हिस्सा यहाँ पे देखेंगे। ये पूरी लंबी सी कहानी है, लेकिन वो करीबन पाँच या छः भागों में विभाजित है। हमने अब तक एक ही हिस्सा देखा है। धीरे धीरे से पढ़ेंगे, ठीक है? Thank you.